क्या आपके भी नींबू के पौधे से बार बार फूल गिर जाते हैं फल बनने से पहले? तो अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि मैं लेके आया हूँ आज एक ऐसी चीज़, उसके डालने से नींबू के पौधे से फूल नहीं गिरेगा, जो भी फूल आएगा वो फल में कन्वर्ट होगा। तो आज हम इस चीज़ के बारे में जानेंगे और नींबू के पौधे की पूरी केयर टिप्स के बारे में जानेंगे कि नींबू के पौधे में कितना पानी देना चाहिए, कौन सी खाद देनी चाहिए, जिससे नींबू का पौधा हमें बहुत ज़्यादा फूल फल दे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Agro tech gardening यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस छोटे गमले में लगा हुआ हमारा एक नींबू का पौधा है, जो कि कागजी नींबू का पौधा है। आप देख सकते हैं इस नींबू के पौधे में काफ़ी फूल बना हुआ है, तो इसमें छोटे छोटे फल भी बने हुए हैं। दोस्तों बात करते हैं जब नींबू के पौधे में फूल बनने लगे, अब वो फूल गिर जाता है तो तो फूल को रोकने के लिए सबसे पहला काम आपको ये करना है कि अपने नींबू के पौधे का आप पानी बंद कर दें, यानी कि कम कर दें। बस पौधे की जो मिट्टी है उसमें थोड़ी सी नमी होनी चाहिए, आप ज़्यादा नींबू के पौधे में पानी नहीं डालेंगे। यदि नींबू के पौधे में लगातार आप पानी डालेंगे तो नींबू का जो पौधा है सिर्फ बढ़ता रहेगा, जो भी मिट्टी में तो जो एनर्जी उठाएगा वो अपनी ग्रोथ में लगा देगा, जो उस पर फूल बने हुए हैं उन फूलों को गिरा देगा। तो नींबू के पौधे में ज़्यादा पानी ना डालें, नींबू के पौधे के लिए पानी जहर के समान है। इसके अलावा इस नींबू के पौधे में कुछ फल देख रहे हैं आप, छोटे छोटे फल भी बने हुए हैं। तो यही चीज़ का कमाल है कि एक तो मैं इस नींबू के पौधे में पानी कम देता हूँ, क्योंकि मुझे ये पूरी तरह से जो फूल हैं ये फल में मुझे सेट करने हैं। इसके अलावा नींबू के पौधे जो होते हैं ये सन लविंग प्लांट होते हैं, इनको धूप ज़्यादा चाहिए। जितनी धूप में रहेंगे उतने ही नींबू के पौधे का बहुत अच्छे से विकास होगा। तो डायरेक्ट आप अपने नींबू के पौधे को धूप में भी रखें, जिससे पूरी पूरी तरह से पौधे पे पॉलिनेशन हो सके। इसके अलावा बात करेंगे, जब नींबू के पौधे में फूल आ रहा हो उस समय काफ़ी लोग गलती कर देते हैं कि उस पौधे की गुड़ाई कर देते हैं। वो पौधे की जो रूट्स होती हैं यानी कि जड़ें वो कट जाती हैं और जो पौधा है वो कमज़ोर हो जाता है, इसलिए फूल गिर जाता है। तो आप ऐसी गलती ना करें। जो भी आप fertilizer अपने पौधे में दें वो घुलनशील fertilizer दें। जैसे कि आप अपने नींबू के पौधे में कोई भी ऑर्गेनिक खाद देना चाहते हैं, तो जैसे कि मान लीजिए आपने गोबर की खाद ली, उसे आप पानी में पहले गला दीजिए। जैसे ही गल जाए आठ से दस घंटे में अच्छी तरीके से उसको आप अपने नींबू के पौधे में डाल दीजिए। तो उससे आपके पौधे की एक तो गुड़ाई बच गई और आपके पौधे में fertilizer भी लग गया। तो इससे आपको दोनों ही फायदे हैं कि आपको गुड़ाई नहीं करनी पड़ेगी और आपके पौधे को fertilizer भी लग जाएगा। तो इससे पौधा बहुत तेज़ी से ग्रोथ करेगा, बहुत ज़्यादा फूल फल बनेंगे। अब बात करेंगे जिस नींबू के पौधे में फूल नहीं रुकते हैं या फूल कम आता है, पॉलिनेशन पूरी तरीके से नहीं हो पाता है, तो मेरे हाथ में ये आप हनी देख रहे हैं, जो मधुमक्खी का शहद होता है, आपको ये लेना है।
बाज़ार में लोकल दुकानों पे बहुत आसानी से मिल जाता है। तो आपको हनी लेकर अपने नींबू के पौधे पर एक लीटर पानी में लगभग एक ढक्कन के करीब आप डाल लें और हफ़्ते में सिर्फ़ तीन बार स्प्रे कर दें अपने नींबू के पौधे पर। इससे आपके नींबू के पौधे पर पूरी तरीके से पॉलिनेशन होगा। इस और जो फूल की समस्या आ रही है, जैसे फूल गिर जाता है या फूल कम बनता है तो इससे आपके नींबू के पौधे के फूल भी नहीं गिरेंगे। जो भी फूल आएगा वो फल में बदल जाएगा और फूल कम आ रहे हैं तो इससे आपके नींबू के पौधे का पॉलिनेशन बहुत ज़्यादा होगा, इससे फूल बहुत आएँगे। तो यहाँ पर देखिए, हमने एक ढक्कन के करीब इस पानी में शहद को डाल लिया, यानी कि हनी को। अब हम इसका स्प्रे अपने नींबू के पौधे पे कर देंगे। हफ़्ते में हमें ये तीन बार करना है, बस आप तीन बार कर दीजिए, आपका नींबू का पौधा फूलों और फलों से भर जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, स्प्रे हमें पूरी तरीके से कर देना है, कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। तो दोस्तों, मैंने आपको प्रॉपर तरीका बताया है नींबू के पौधे से फूल फल लेने का और फूल भी नहीं गिरेंगे। तो दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thank you.